आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। शिवपाल यादव ने पढ़े असदुद्दीन ओवैसी के तारीफ के कसीदे, लेकिन मायावती को लेकर कही ये बात। जी हाँ, एनडीए का मुकाबला करने के लिए विपक्षी दलों ने मिलकर इंडिया गठबंधन यानी आईएनडीआईए अलायंस बनाया है। तभी इसे इस बात को लेकर चर्चाएं हो रही है कि क्या बसपा सुप्रीमो मायावती, एआईएमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी इस गठबंधन का हिस्सा होंगे या नहीं। वहीं दूसरी तरफ मायावती ना एनडीए और ना ही इंडिया के साथ जाने का ऐलान कर चुकी है। ऐसे में सपा नेता शिवपाल यादव का दोनों नेताओं को लेकर बड़ा बयान आया है। जी हाँ, सपा नेता शिवपाल यादव से जब पत्रकारों ने ये सवाल किया कि अखिलेश यादव किस पीडीए यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक फॉर्मूले से बात करते हैं, उसमें जब तक मायावती और असदुद्दीन ओवैसी शामिल नहीं होते हैं तब तक कुछ कमी लगती है। इसके जवाब में शिवपाल यादव ने कहा कि इसकी चिंता आप लोग मत कीजिए, मायावती जी के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि वो पहले भारतीय जनता पार्टी से दूसरे बनाए। वही ओवैसी को लेकर उन्होंने कहा कि वो अच्छे नेता है, बड़े नेता है। जी हाँ, उदयनिधि स्टालिन पर क्या बोले शिवपाल? शिवपाल यादव ने तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन के सनातन धर्म को लेकर दिए गए बयान पर सवाल किया गया तो उन्होंने बेहद सधी हुई प्रतिक्रिया दी और कहा कि हम और हमारी पार्टी सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, हम इंडिया गठबंधन में हैं, गठबंधन में रहेंगे। वही वन नेशन वन इलेक्शन के सवाल पर सपा नेता ने कहा कि बीजेपी सत्ता में आने के लिए कुछ भी कर सकती है। जी हाँ, पूरे विपक्ष में विचार विमर्श कर ये बात होती है, जबकि संविधान में जो है उसे बीजेपी को संविधान के अनुसार करना चाहिए। शिवपाल यादव से पहले सपा सांसद प्रोफेसर रामगोपाल यादव भी मायावती को भारत की राजनीति में अप्रासंगिक बता चुके हैं। इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक में शामिल होने पहुंचे रामगोपाल यादव से जब ये सवाल किया गया था कि आरएलपी नेता रामदास अठावले ने मायावती को एनडीए में शामिल होने को कहा तो उन्होंने कहा कि ये दोनों नेता ही भारत की राजनीति में महत्वहीन हो गए हैं। ये नहीं, NCP नेता शरद यादव भी कह चुके हैं कि बसपा सुप्रीमो बीजेपी को संपर्क में है।
बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा में नितिन गडकरी का बड़ा बयान, बोले अभी तो ये ट्रेलर है, पूरी पिक्चर बाकी है। जी हाँ, मध्य प्रदेश में भाजपा जहां जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है, वहीं कांग्रेस पार्टी आक्रोश यात्रा निकालने जा रही है। जी हाँ, इस पर मुख्यमंत्री शिवपाल शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमें जनता का आशीर्वाद मिल रहा है, इसलिए जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं। मुख्यमंत्री चौहान ने संवाददाताओं से चर्चा करते हुए कहा, भाजपा को जनता का प्यार, आशीर्वाद और समर्थन मिल रहा है। जिनको प्यार मिलेगा वो आशीर्वाद मांगेंगे और जिनको आक्रोश मिलेगा वो आक्रोश यात्रा निकालेंगे। मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि जनता में आक्रोश है क्योंकि कांग्रेस ने कोई वादा पूरा नहीं किया है, 900 वचन पूरा ही नहीं किया है। आक्रोश है क्योंकि कांग्रेस ने मध्य प्रदेश को भ्रष्टाचार का अड्डा बना दिया था। आक्रोश है इसलिए है क्योंकि जनधन वो खा गए। आक्रोश इसलिए है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जल जीवन मिशन जैसी योजना शुरू नहीं की। मुख्यमंत्री ने कांग्रेस पर हमला करते हुए कहा, आक्रोश है क्योंकि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में उन्होंने नाम नहीं भेजे थे, किसानों के साथ धोखा किया। जी हाँ, आक्रोश इसलिए है क्योंकि पीएम आवास वापस लौटा दिए थे, संबल योजना उन्होंने बंद कर दी थी। आक्रोश इसलिए है क्योंकि उन्होंने बहनों को भी छला चार हजार बेटी बेटा बेटी के जन्म के पहले और बारह हजार जन्म के बाद मिलता था, वो देना बंद कर दिया है। आक्रोश इसलिए है क्योंकि बेटियों की शादी करवाने के बाद जो राशि दी जाती थी वो राशि उन्होंने नहीं दी। आक्रोश इसलिए है क्योंकि मेरे भांजे भांजियों की लैपटॉप उन्होंने छीन लिए, साइकिलें देना बंद कर दी। आक्रोश इसलिए है कि उन्होंने हमारे जो बेटा बेटी थे उनके मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना ठंडे बस्ते में डाल दी। आक्रोश इसलिए है क्योंकि बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा करवाना उन्होंने बंद कर दिया था। पाकिस्तान से आई सीमा हैदर ने मनाई कृष्ण जन्माष्टमी, इस दौरान उन्होंने कह दी ये बड़ी बात। जी हाँ, पाकिस्तान के भारत आए सीमा हैदर को काफी समय हो गया है, मगर सोशल मीडिया पर उनके चर्चे कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। अपने प्यार की खातिर पाकिस्तान से सीमा हैदर भारत आई थी, वो जब से भारत आई है लोगों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है। वही कारण है कि सोशल मीडिया पर अक्सर उनके अलग-अलग वीडियोस VIRAL होते रहते हैं। अभी पूरे देश में कृष्ण जन्माष्टमी का माहौल है, लोगों के बीच खुशी की एक अलग की ही लहर चल रही है और इसी बीच सीमा हैदर का एक और वीडियो VIRAL हो गया है। कृष्ण जन्माष्टमी मनाती नजर आई सीमा हैदर। जी हाँ, अभी सोशल मीडिया पर सीमा हैदर का एक और वीडियो VIRAL हो रहा है। इस वीडियो में सीमा हैदर अपने पति सचिन के साथ कृष्ण जन्माष्टमी मनाती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि सीमा हैदर जब से भारत आई है वो अपने पति के साथ अलग-अलग मौकों पर हिंदू धर्म के त्योहारों को मनाती हुई नजर आती रही है।
ठीक उसी तरह इस बार सीमा अपने पति के साथ अपने ही घर पर कृष्ण जन्माष्टमी मनाते हुए नजर आ रही है। VIRAL वीडियो में आप देख सकते हैं उनके घर में काफी संख्या में लोग एकत्रित हुए हैं। सीमा अपने पति के साथ जमीन पर बैठी हुई है और एक कुर्सी पर भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति रखी हुई है। अपने सिर पर चुनरी बांधकर बैठी सीमा हैदर पंडित जी के कहे अनुसार भगवान श्री कृष्ण की पूजा कर रही है। सीमा ने कही ये बड़ी बात। जी हाँ, कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर सीमा हैदर ने अपने घर में भगवान श्री कृष्ण की पूजा की। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आज मेरे जीवन का बहुत खास दिन है, क्योंकि मैं बड़े धूमधाम के साथ श्री कृष्ण जन्माष्टमी मना रही हूँ। जी हाँ, उन्होंने आगे कहा कि वो ऐसे ही हिंदू रीति रिवाजों को मनाती रहेगी और हिंदू धर्म में होने वाले हर त्योहारों को आगे भी ऐसे ही धूमधाम के साथ मनाएगी। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगी आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए MNS न्यूज़ नेटवर्क, मेरे साथ या अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।